मैं एक कहानी बता के आप लोगों की स्टोरी बता के, माशाल्लाह 294 पीपल वाचिंग, लोग पैसे लेके भी बयान नहीं सुनते। Thank you Mohammad Nawaz. मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाता हूँ आज। ये कहानी हमेशा याद रखना आप लोग, हमेशा। मेरे कई स्टोरीज़ आप लोगों को मालूम है, इसके छोटे छोटे वीडियोस बनते, कटिंग बनते और फिरते रहते। ये कहानी मैं एक Mureed Ki Kahani सुना रहा हूँ, आप लोग ज़रा गौर से सुन लीजिए। और जो जो भी हमारे वेबसाइट के हमारे जो निकाल के कटिंग करके निकालते हैं, उनसे ख्वाहिश है इसको अलग कट करके निकाल के हमारे तमाम लोगों के पास भेजिए, ताकि जो हमारे हंसने बोलने वाले हमारे फ्रेंड्स हैं, जो हमारे लाइफ सुन के खुश होते हैं, उन तक पहुँचे, उनके चेहरों पे मुस्कुराहट आए। एक चीचा एस एम रहीमुद्दीन सही में ये एम का सीनियर लीडर है। अरे क्या भाई, उसके बातों का भी आप इतना सीरियस ले रहे हैं, कोई बात है यार? कई का लीडर के आदमी को देखो यार, एक हाथी के पेट में जंगल में दर्द होते रहता, बहुत तकलीफ में रहता हाथी, चिंगाड़ते रहता, चीखा मारते रहता, पेट में दर्द, पेट में दर्द, झाड़ों से टकराते रहता, कई झाड़ गिरा देता छोटे छोटे। वहां से एक आदमी गुजरते रहता, चरवाहा। वो चरवाहा पूछता, हाथी भाई, हाथी भाई, इतना पूरा जंगल सर पे उठा लिए चीखा मार मार के, क्या हो रहा आपको? तो बोले, मेरे पेट में तकलीफ हो रही, पेट की तकलीफ से मैं चीखा मार रहा हूं। तो बोले, आप एक काम कीजिए, आप इधर ज़रा झाड़ के पास आइए, मैं ऊपर चढ़ता हूँ झाड़ पे, आप दुम उठाइए, मैं देखता हूँ अंदर क्या है, क्या चीज़ से आपको तकलीफ हो रही। हाथी भाई झाड़ के पास आ जाते। अब ये चरवाहा ऊपर चढ़ता, बोलता आप ज़रा दुम उठाइए और पीछे का मुंह खोलिए, ओपन the grand. वो हाथी साहब अपनी बड़ी ग्रैंड ओपन करते, तो ये आदमी अंदर घुस जाता, देखता बहुत सारा कचरा घास का अंदर जमा है जो बाहर नहीं निकल रहा, उसकी तकलीफ से ये अंदर अट-, ये, ये कचरे की तरफ से हाथी भाई चीखा मार रहे हैं। उन्हें क्या करता, आहिस्ता आहिस्ता हाथ से जो हजम नहीं हुई घास, उस घास को जो है उनके सुराख में से पीछे से फेंकते जाता, काफ़ी ज़्यादा उनके पेट में से खींच के निकाल के फेंक देता। जैसे फेंक देता हाथी भाई को सुकून हो जाता, हाँ बोल के बंद कर लेते। अभी इन्हें निकलते रहता बाहर, आधा अंदर आधा बाहर, बीच में अटक जाता। समझ रहे हैं आप लोगों का स्टोरी पूरी है।
समझ रहे नहीं समझ रहे हैं आप लोग? अब बीच में अटक जाता, अटक के फंस जाता, अब चीखा मारते रहता, बचाओ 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 बचाओ। वहाँ से एक मुरीद जाते रहता, बहुत पुराना मुरीद रहता, बहुत मार खाया हुआ रहता, बहुत सताया हुआ मुरीद रहता। उन्हें बोलता क्या मैटर है? तो बोले ऐसा ऐसा है, ये हाथी साहब तकलीफ़ में थे, मैं इनको ऑफ़र करा आपकी तकलीफ़ दूर करता हूँ। मैं झाड़ पे चढ़ा, इन्हों अपना ग्रैंड का मुंह खोले, मैं अंदर गया, बहुत कचरा था निकाला, इनको सुकून हो गया, तकलीफ़ कम हो गई, लेकिन मैं पूरा निकल नहीं सका, आधा अंदर और आधा बाहर लटका हुआ हूँ। तो मुरीद बोलता अच्छा तो अगर मैं तेरे को खींच के निकाला तो क्या देता? चरवाहा बोलता मैं एक लाख रुपए तेरे को देता हूँ। अब ये मुरीद बोलता यार इतनी मुरीदी करा ज़िंदगी भर, मेरे को कुछ भी नहीं मिला, हमेशा बैठ के जो है तस्बीह पढ़ता था, वली बोलता था, पीर बोलता था, कुछ नहीं मिला, चलो एक लाख रुपए का मांडवाली हो रही, कुछ एक लाख रुपए का काम कर लेंगे अपन। उन्हें झाड़ पे चढ़ता और चढ़ के वो चरवाहे को पकड़ के बड़ी मुसीबत से उसको खींचता, ये खींचम तानी में उन्हें बाहर निकल के आ जाता। अब अंदर पूरा जो है पीला पीला हो गया अपने येलो जली के सर का, अंदर से बाहर निकल के आके एक पंद्रह बीस मिनट सांस लेता। सांस लेने के बाद ये मुरीद बोलता ला भाई मेरे एक लाख रुपए दे दे, मैं चले जाता हूँ, तेरी जान तो बच गई ना। तो जो अंदर से निकला हुआ चरवाहा बोलता मैं तुझे एक लाख रुपए की एक बात बोलता हूँ। बोले वो क्या है? बोले एक लाख रुपए तो बहुत कम है बात के वास्ते, मगर मैं तेरा अपना तजुर्बा तेरे को देके जा रहा हूँ, that is more than one lakh rupees. तो बोले अच्छा क्या है वो? देख कभी कोई कितनी तकलीफ में भी रहो, बड़ों की ग्रैंड में घुसना नहीं, आखिरी में आके फंसना नहीं। बड़ों की ग्रैंड में जाना आसान है, जब उनको आराम हो जाता, सुकून हो जाता, तो अपन आके लटक जाते बीच में, उनको पता भी नहीं चलता उन्हें पीछे लटका हुआ है। ये एक लाख रुपए की बात तेरे को बोल रहा हूँ। तो मैं ये प्लम्बर को, येलो जली को, वो जंगली यूसुफ को, ये सबको एक बात बोल रहा हूँ मैं, ये बड़ों की उसमें मत घुसो, फंस गए आधे अंदर आधे बाहर, वो लोग भूल जाते। तुम जेल को गए खुद कैसा भूल गए वो लोग, तुम गंदे गंदे गालियां दिए ना हमारे हबीब मिल्लत को, कितने गालियां दिए तुम जेल में।
ऐसा। तेरा हाथ टूट गया खुद कितने गालियाँ दिया जोसेफ तू? हम्म। ये प्लम्बर मारा खाया, जूते खाया, फंस गया बीच में जाके। तू जाके राजा सिंह की ग्रैंड में फंस गया, फुलावना पिना के, वो लोग मारे तेरे को। ऐसा होता तो कभी भी बड़े लोगों की ग्रैंड में नहीं फंसना जाके, उन लोगों को उनकी जगह रहने दो। हमारा काम है उन लोगों से बहस मुबाहिसा करना, उन लोगों को बोलना। अब हमारे पास एक ही चीज़ है, ताकत जो हमारी है, वो ताकत है, नहीं वो मुमताज़ खान साहब की नहीं है, वो आ, हाथी नहीं भाई, हाथी तो आप लोगों को मिसाल के लिए बोल रहा मैं, आवाज़ वो मुमताज़ खान के साहब की भी हाथी हो सकता हो। जो क्या होने वाला है नहीं मालूम आगे, उसका क्या होने वाला है, वो जो पुकार रहा नाइन्टी एम एल पी लेके, उसका क्या होने वाला है मालूम नहीं, क्योंकि वो भी कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है सामने वाला, वो भी डॉन है शहर का। वो जिस दिन पैर रख दिया तो जो है नीचे ऐसे चुई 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 बोल के ख़त्म हो जाता है इन्हें दो मिनट के अंदर। वो पुकार रहा, उन्होंने भी सुन रहे हैं पुकारा, अपन भी देख रहे हैं पुकारा सीरीज़ का हो। तो बहरहाल मैं यही कहूँगा कि ग्रैंडोमाइसिन बहुत महंगी हो गई आजकल मार्केट के अंदर, फॉरेन कंट्रीज़ को भी जा रही है। तो मैं येलो जेली के लिए आया था, छः इंजेक्शन का कोर्स देना पड़ेगा उसको, छः इंजेक्शन के कोर्स के बाद वो नॉर्मल होगा। वो जो येलो पना है, जो भेजा नीचे चले गया, वो भेजे पे से येलो निकालना है तो सिक्स इंजेक्शन इसको देना पड़ेगा, तब जाके इसका भेजा फिर वाइट होगा। ओके दोस्तों, इजाज़त दीजिए। ख्वाजा बिलाल किधर है चीचा? ख्वाजा बिलाल इधर ही होंगे भाई। चीचा मुमताज़ खान साहब कब आ रहे एम बी टी में? नहीं आ रहे भाई एम बी टी में मुमताज़ खान साहब। चलो जल्दी जल्दी कोई सवाल पूछ लो, मैं जवाब देता हूँ। जब से मैं बोल रहा हूँ बोलेंगे आप लोग। ड्रामा फैमिली का कौन सा एपिसोड चल रहा है चीचा? ड्रामा फैमिली का अभी आई फिलोखत जो है घर नहीं टूटने का एपिसोड चल रहा। चीचा ये जोसेफ कौन है? एक मुरीद है, गांव का मुरीद है, चोर चोर जोसेफ है।